हाय दोस्तों, T for channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप एक mobile में आप दो screen को आप कैसे यूज कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक mobile में दो screen आप कैसे चला सकते हैं screen के ऊपर ही। जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे mobile Phone में दो screen मैं यूज़ कर रहा हूँ अभी, और यहाँ पे मैंने व्हाट्सएप और यहाँ पे मैं यूट्यूब यूज़ कर रहा हूँ, जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे mobile में। यहाँ पे ऊपर में मैंने प्ले स्टोर ओपन करके रखा है और यहाँ पे प्ले स्टोर इंस्टॉल, अगर आप चाहते हैं कि प्ले स्टोर इंस्टॉल कर रहे हैं किसी एप्लीकेशन को और आप चाहते हैं कि आप नीचे यहाँ पे आप यूट्यूब भी यूज़ करना, तो यहाँ पे यूट्यूब भी आप सर्च कर सकते हैं और सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको यूट्यूब भी आपका चलता रहेगा। तो आप ये कैसे कर सकते हैं अपने Android mobile में, तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं और सीखते हैं कि एक mobile में आप दो screen कैसे आप यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ से आप चाहें तो इसको भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए <clears throat> ये देखिए प्ले स्टोर के एप्लीकेशन यहाँ पे आपको शो हो रहे होंगे। तो यहाँ पे दो मेथड है इसका, यानी कि दो तरीका है। सबसे फर्स्ट तरीका, यहाँ पे इसको दो तरीके से यानी कि दो मेथड से आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए फर्स्ट मेथड हम सीख लेते हैं। सबसे पहला मेथड ये है कि आपको अपना, अगर आपको mobile में ये फंक्शन नहीं है तो आपको क्या करना है, प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको search for app and game लिखा हुआ है, ठीक। यहाँ पे आप सर्च करते हैं तो यहाँ पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है स्प्लिट, split screen लिख के आपको सर्च करना है। जैसे हमने सर्च किया यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन आ गए, लेकिन आपको क्लिक करना है ये जो split screen लिखा हुआ है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे ये छोटा सा एप्लीकेशन है, इसको अपने mobile में इंस्टॉल कर लीजिए। जैसे आप इंस्टॉल करेंगे यहाँ पे अभी ये डाउनलोड होगा, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो चलिए हम थोड़ा इसके इंस्टॉल होने दें। तो ये mobile में एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गया है। अब यहाँ पे ओपन में क्लिक करेंगे। ओपन में क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से लुक दिखता है इसका। अब आपको यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है क्रिएट शॉर्टकट, तो यहाँ पे क्रिएट शॉर्टकट में क्लिक करेंगे। और या-, याद रहे ये फर्स्ट मेथड हो गया। दूसरा मेथड आपको बताऊंगा कि आप सेटिंग से कैसे कर सकते हैं, आपको एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करना पड़ेगा। तो अगर आपको mobile में वो सेटिंग्स से ऑप्शन होगा तो वो भी आप देख लीजिएगा इस वीडियो में ही। तो चलिए पहले ये वाला सीख लेते हैं एप्लीकेशन वाला। तो यहाँ पे लिखा हुआ है टॉप ऐप, तो यहाँ पे ऊपर में कौन सा एप्लीकेशन आप लगाना चाहते हैं screen के ऊपर, और दो नीचे कौन सा ऐप देखना चाहते हैं। तो जो ऊपर में देखना चाहते हैं उसको यहाँ पे प्लस का आइकन है, इसमें क्लिक कीजिए। जैसे आपने क्लिक किया यहाँ पे एप्लीकेशन आ गया है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे फर्स्ट में मैं क्रोम ब्राउज़र यूज़ करना चाहता हूँ तो क्रोम ले लिया मैंने। और यहाँ पे बॉटम यानी कि उसके नीचे आपको, अ, कोई दूसरा एप्लीकेशन यूज़ करना है तो यहाँ पे प्लस में आइकन में क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो भी आपको यूज़ करना है, अ, फॉर एग्जांपल, अ, मैं यहाँ पे ले लेता हूँ फायरफॉक्स, ओके, या फिर आप यूट्यूब भी ले सकते हैं, जो भी आप चाहें यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे फायरफॉक्स ले लेता हूँ और दो हो गया। अब यहाँ पे सेव का ऑप्शन है, इसमें हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ अलाउ मांगेगा, यहाँ पे अलाउ कर दीजिएगा। हमने अलाउ कर दिया। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, Screen से बाहर आ जाना है। बाहर आने के बाद यहाँ पे Screen के ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पे क्रोम फायर करके इस तरीके से आपको दिखता होगा। ओके, तो इसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इनेबल का ऑप्शन है, इसमें क्लिक कीजिएगा। अब यहाँ पे डायरेक्ट सेटिंग्स में ले जाएगा और यहाँ पे सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है मोर डाउनलोडेड सर्विस सर्विसेज, तो इसमें आपको क्लिक करना है। ओके, तो जब आप मोर डाउनलोडेड सर्विसेज में क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे इस तरीके से ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पे बोल रहा है कि split screen ऑफ है यहाँ पे, तो यहाँ पे ऑफ है तो इसको ओके कीजिए और यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी ऑन कर दीजिए इसके ऊपर क्लिक करके। अब ये क्या है, ओके के ऊपर क्लिक कीजिए। अभी आपका रेडी हो गया यूज़ करने के लिए। तो चलिए अब हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब उस तरीके से पेज नहीं खुलेगा, बल्कि इस तरीके से आप दो Screen एक साथ आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप मेरे Screen में देख रहे हैं, एक ऊपर में Screen चल रहा है और एक नीचे में मेरा यूट्यूब भी ओपन हुआ है और यहाँ पे आपका क्रोम ब्राउज़र। तो ये हो गया फर्स्ट मेथड। अब दूसरा मेथड हम सीख लेते हैं। तो चलिए हम इससे बाहर आते हैं। पहला मेथड मैंने सीखा, हमने सीखा एप्लीकेशन से। अब दूसरा हम सीखते हैं ऐप अपने mobile की सेटिंग से। आपको क्या करना है, आपको कोई भी दो एप्लीकेशन लेना है तो फॉर फॉर एग्जांपल मैं पहले यूट्यूब सेलेक्ट करता हूँ। तो यूट्यूब में हमने ओपन कर लिया। अब यहाँ पे दूसरा एप्लीकेशन हम जीमेल या फिर गूगल मैप या फिर कुछ भी आप लेना चाहते हैं उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं उसको। तो फॉर एग्जांपल प्ले स्टोर हमने सेलेक्ट कर लिया। ओके, तो हमने दो एप्लीकेशन सेलेक्ट किया। अब यहाँ पे क्या करना है, आपको नीचे यहाँ पे आइकन दिख रहा होगा, ये देखिए, ये यहाँ पे नीचे आपको ये देखिए रिसेंट, यहाँ पे सेंटर का की आपको बटन दिख रहा होगा। ओके, ये सेंटर में बटन और यहाँ पे साइड में बटन। तो ये जो साइड का बटन है इसको आपको दबाना है। ओके, तो इसको जैसे आप दबाएंगे आपके सामने इस तरीके से पेज खुलेगा। ओके, रिसेंट पेज खुलता है। ओके, अब यहाँ पे ऊपर में split screen का ऑप्शन है, इसको आपको split screen में ओके कीजिए। आप यहाँ पे बोल रहा है कि press and hold an app the drag it here, यानी कि कोई भी एप्लीकेशन को यहाँ से आप लें और यहाँ पे डालें। तो चलिए जो जो एप्लीकेशन को आप दो यूज़ करना चाहते हैं उसको यहाँ पे डालना है। एक आ गया और यहाँ पे दूसरा यूट्यूब हम यूज़ करना चाहते हैं तो इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। अब ये दूसरा यूट्यूब हम यूज़ कर सकते हैं और प्ले स्टोर। इस तरीके से आप चाहते हैं तो व्हाट्सएप भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। आप सीख चुके हैं कैसे आप दो Screen यूज़ कर सकते हैं अपने mobile Phone में। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाएं।